नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज बावन वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में यह सरकारी जॉब में बड़े अधिकारी पद पर है और ये जानना चाहते हैं आगे की जिंदगी कैसी रहेगी। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस को कवर किया जाएगा। जो भी पॉजिटिव चीजें हैं उसको भी दिखाया जाएगा, जो भी नेगेटिव चीजें हैं उसको भी बताया जाएगा। तो वीडियो काफी महत्वपूर्ण है और ये वीडियो इसलिए भी खास है क्योंकि ऐसे योग इस हाथ पर थे ना कि देख के मेरे पास शब्द नहीं थे। मैं अपनी खुशी को बयान नहीं कर पा रहा था कि मैंने कितना बढ़िया हाथ देखा है, क्योंकि मैं जो काम करता हूं मुझे बड़ा मजा आता है अच्छे हाथ को देख के। मैं अपनी खुशी को बयान नहीं कर पाया। मतलब ऐसे व्यक्तियों पर ना ईश्वर की असीम कृपा बनी रहती है, एक ईश्वर का आशीर्वाद रहता है। तो अगर ऐसी अवस्था मेरे किसी व्यूवर के हथेली पर हुई, जो आप इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपके किसी हथेली पर ऐसी अवस्था बनी हो ना, फिर तो मतलब जिंदगी मतलब एकदम एकदम मस्त झकास है। जिंदगी में कोई परेशानी नहीं। परेशानी तो सभी का जिंदगी में आती है, लेकिन आप बहुत ही आराम से उसको टॉलरेट कर देंगे। अब आपका साथ देने के लिए ईश्वर आपके साथ हमेशा ही है, तो काई की जरूरत है आपको, किसकी जरूरत है आपको। तो ये वीडियो इस एक्सपेक्ट से भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को पूरा देख लेना, मजा नहीं आ गया फिर बोलना, मजा एकदम आने वाला है, ये तो मैं गारंटी लेता हूं। और जो भी व्यक्ति गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ कमाना चाहते हैं, ऑफिसर बनना चाहते हैं, उनके लिए भी ये वीडियो ना बहुत जबरदस्त है, बहुत महत्वपूर्ण है। तो कहीं ना कहीं आप चीजों को समझने का प्रयास करिएगा जो मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं। तो आइए सबसे पहले पॉजिटिव अवस्थाओं को देखते हैं, आखिर ये बातें मैंने कही क्यों इस हाथ के रिगार्डिंग, और आगे की जिंदगी की तरफ भी चलते हैं। सबसे पहले पॉजिटिव चीज देखो, इनकी पॉजिटिविटी में ना सबसे पहला चीज मैं आपको दिखाऊं तो अगर इस हथेली को आप छुओगे ना, प्रेस करोगे, लगेगा किसी रुई को मैंने प्रेस कर लिया, तो मतलब यहां से एक बेहतरीन राजयोग कारक अवस्था, मतलब ऐसे इंसान तो राजा बनने के लिए जन्म मिले है, यही समझ लो आप। एकदम गद्देदार अवस्था, मस्त खतरनाक शाइनिंग के साथ, रेखाओं में भी क्या कमाल की चमक आ रही है। तो पहला नॉर्म्स तो यही था। अब इस सेकेंडरी में बात कर लूं तो देखो फेट लाइन, एक जबरदस्त भाग्य रेखा, देखो क्या क्लियर कट भाग्य रेखा, मतलब अद्भुत है। यहां पर से थोड़ा कलर में चेंज करता हूं, ये देखो स्ट्रांग फेट लाइन, मतलब एकदम गजब, एकदम गजब भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक। क्या चाहिए आपको और। और ये देखो कुछ बड़े यात्रा के तरफ परिचय करा रही हैं, कुछ विदेशी धरती से धन लाभ, यात्राएं या घर से दूर का उन्नति, इस तरफ ये परिचय करा रही हैं। एक एक लाइंस के बारे में बताया जाएगा। तो सारे फेट लाइन के ब्रांचेस जो कि बड़े उम्दा है।
उसके बाद देखो क्या शानदार मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग, मतलब ये तो कमाल कर गई, कमाल कर गई, ये एकदम गजब कर गई। और यहाँ पर से देखो स्ट्रांग सूर्य रेखा, क्या बेहतरीन सूर्य रेखा, यहाँ से भी एक बनी है, यहाँ से भी एक बनी है, मतलब सूर्य रेखा तो बहुत गदर है। और स्ट्रांग मरकरी लाइंस, मतलब एक से ज्यादा इंटेलिजेंस लेवल की तो मैं क्या ही बात करूँ। ऐसे लोग से अगर आपसे बात कर लोगे ना तो पता चल जाएगा कितने समझदार है, कितने कितने ज्यादा ज्ञानी व्यक्ति है, जबरदस्त। उसके बाद देखो स्ट्रांग लाइंस, बुद्ध लाइंस, ये नॉर्मल पद पे नहीं है, इनकी हथेली भी नॉर्मल नहीं है, बड़ी जबरदस्त हथेली है, जबरदस्त बुद्ध रेखा हथेली पर, मतलब आपकी बुद्धि का तो यह परिचय करा है खतरनाक। यहां से भी देखो एक सी बन रही है, कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं उसको भी दिखाऊंगा। यहां से भी एक ये बन के इधर जा रही है। उसके बाद देखो तो सबसे महत्वपूर्ण बात, किसी भी इंसान के सक्सेस को जज करने के लिए ना प्रोग्रेस लाइन देखो क्या कमाल कर गई। मतलब आप ईश्वर का जितना भी शुक्रिया करो उतना कम है आपके लिए, ये समझ लो आप। आप पर ऐसी कृपा ईश्वर ने अपनी डाली है ना कि आप सोच भी नहीं सकते। सारे यात्रा के लाइंस हैं, इधर भी देख लो, सारा को बताया जाएगा। ये सॉरी प्रोग्रेस के लाइंस हैं और कुछ यात्रा के लाइंस भी हैं, इसको क्लियर किया जाएगा। और बृहस्पति पर कुछ स्क्वायर्स, मतलब क्या ही बोलूं मैं, और क्या जबरदस्त माउंट, माउंट ने तो कहर मचा दिया, ये समझ लो आप। माउंट ने कहर मचा दिया, इतने बेहतरीन आपके प्लैनेट्स हैं कि मतलब दिल एकदम खुश हो गया, मतलब लगा कि चलो किसी पर तो ईश्वर की कृपा है, किसी पर तो ईश्वर का ध्यान है, किसी पर क्यों, बहुत से लोगों पर है, बहुत से लोगों पर है। बस अपने आप को समझना है और बिल्कुल भी फ्रस्ट्रेट नहीं होना, फ्रस्ट्रेशन से कुछ भी नहीं मिलता है। कॉन्फिडेंस रखिए, आगे बढ़ने के लिए प्रयास करिए, आप नहीं बढ़ोगे फिर मुझे बोलना। बेहतरीन। तो ये हो गई इनकी पॉजिटिव अवस्थाएं। अभी चलते हैं इनके नेगेटिव चीजों की तरफ, वो भी ऑब्वियसली किसी के भी हाथ पर होती है। तो देखो प्रारंभिक समय से ना निर्णय लेने में आपको परेशानी हुई होगी, किसी ना किसी प्रकार से कुछ परेशानी निर्णय लेने के रिगार्डिंग, डिसीजन मेकिंग के रिगार्डिंग अट्ठाईसवें साल के आयु तक ये आपको परेशान करती है। 28 के बाद तो कोई मूलतः दिक्कतें नहीं आती, लेकिन 28 साल तक इंसान को कहीं ना कहीं जूझना पड़ता है बहुत सी चीजों से। और मैंने एग्जैक्टली इनको डेट बताया था। ये तो आपके बुद्ध फिंगर का एक प्रकोप था, दुष्प्रकोप था जो आपके जिंदगी पर आया। अभी चलते और नेगेटिविटी की तरफ। और नेगेटिव चीजें क्या बता रही हैं आपके हथेली पर? नॉर्मल इमोशनल है, लेकिन इस केस में क्या है ना, आपकी माइंड रेखा पर थोड़ी सी दबाव मैं जरूर फील कर रहा हूं। हालांकि इसको दबाव प्रॉपरली नहीं कहूंगा मैं। अब एक यहां पर कंसेप्ट की बात मैं करना चाहूंगा, जिस भी व्यक्तियों के बुद्ध फिंगर हल्की छोटी रहे और माइंड पर ये लाइंस अगर आपको दिखे और हार्ट पर इमोशंस लाइंस दिखे, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं जल्दीबाजी में कार्य करना चाहता है। समझना मेरी बात को। एक टेंशन होता है जो आपको आता है, एक टेंशन होता है जो आप लेते हो। यहां पर से चीजों को क्लियर करते हैं। बहुत से लोग इस कंफ्यूजन में होंगे कि मेरे लाइफ पर तो बहुत दबाव है, बहुत सुख है फिर भी दबाव है। अब देखो आप तो एक फैमिली मैन, चंद्रमा आपकी बहुत जबरदस्त है, शुक्र बहुत बढ़िया है। ऐसे व्यक्ति फैमिली मैन होते हैं, परिवार से बहुत प्यार बना के रखते हैं। तो यहां पर से क्या होता है ना, परिवार में बहुत से लोग होते हैं और आप जैसे लोग पारिवारिक लोगों के टेंशन्स को नहीं देख पाते।
तो कहीं ना कहीं अगर कुछ प्रॉब्लम आई किसी की ज़िंदगी पर जो आपसे जुड़े हुए हैं, या फिर आपके परिवार के हो सकते हैं या आपके फ्रेंड हो सकते हैं जिससे आप काफ़ी क्लोज हो, तो आपको लगेगा कि चीज़ें बहुत जल्दी ठीक हो जाए, मैं कैसे टेंशन फ्री हो जाऊं, मैं कैसे चीज़ों को ठीक कर दूं। आप उस पर टाइम देना नहीं चाहेंगे। ये एक बड़ी प्रॉब्लम रहती है आप लोगों के साथ, ये तीनों अवस्था में। आप उस इंसान को जल्दी ठीक भी करना चाहते हैं और आप टाइम भी नहीं देना चाहते, तो वो वाली दबाव आप में है। बाकी तो कोई पैसे वैसे की कोई दबाव नहीं है, वो वाली टेंशन आप में है कि वो कैसे प्रॉब्लम जल्दी सॉर्ट आउट हो जाए। बस उस सॉर्ट आउट को लेके आप में एक दबाव बना रहता है। तीन चार दिन का प्रॉब्लम होगा, तीन चार दिन तक आपके अंदर ये दबाव बना रहेगा कि वो प्रॉब्लम जल्दी कैसे सॉर्ट आउट हो जाए। लेकिन कोई भी चीज़ जल्दी नहीं होती, टाइम तो उतना ही लगता है। बेकार में अपना आप खून, क्या बोलते हो उसको, बर्बाद करते टेंशन्स, खून सुखाते हो, कह सकते हैं एक लैंग्वेज में हम। बेकार में आप टेंशन लेते हो। जो जितना दिन का अवधि है वो तो होना ही है ना, उसमें आप टेंशन लेके सिर्फ और सिर्फ अपना ही नुकसान करोगे और कुछ भी नहीं। आप इसको टेंशन समझ लो, मानसिक दबाव समझ लो, लाइफ पर प्रॉब्लम समझ लो, वो आपकी इनर मानसिकता है। लेकिन मेरे समझ से आपके जिंदगी पर कोई तकलीफ नहीं है। तो यहां पर से चीजों को मैंने क्लियर किया, बहुत एक्सपेक्ट से ये आपको सपोर्ट करेगा। जो भी व्यक्ति इस बात को समझा उसकी जिंदगी नहीं ठीक हो गई, फिर मुझे बोलना आप। एक वर्ड में आपसे एक्सप्लेनेशन में मांगता हूं। तो बस इस चीज को समझ लेना है आपको। तो ये एक मूल नेगेटिव नेगेटिविटी थी जो जिसका मैंने परिचय कराया आपको। अभी अभी चलते हैं इनके प्रश्नों की तरफ कि आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, वो एक बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो देखो, मैं बचपन से लेके चलता हूं और फिर आपको दिखाऊंगा, जैसा मैंने आपसे प्रॉमिस किया है कि कौन से योग आपको सरकारी अधिकारी बनाते हैं। चलो पहले इसको दिखाते हैं। देखिए, आपके सारे प्लेनेट अच्छे कंडीशन में हो, ठीक है। और जैसा मैंने योग बताया, ये जितने अवस्थाएं हथेली पर मौजूद है, आप इतना मत समझिए, नॉर्मल समझिए। अगर आपकी अच्छी भाग्य रेखा होगी ना, जो एकदम यहां से यहां चली होगी, अच्छी सूर्य रेखा होगी और कुछ कट्स होंगे आपके हथेली पर और आपके प्लैनेट्स अच्छे कंडीशन में होंगे ना, दुनिया का कोई भी ताकत, दुनिया का कोई भी ताकत आपको सरकारी क्षेत्र से धन लाभ पाने में नहीं रोक सकता। सरकारी क्षेत्र में बहुत नौकरियां होती हैं, बहुत पोस्ट होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप आईएएस ही बनोगे, आप कुछ भी करोगे लेकिन सरकार से पैसा कमाओगे, अगर आपकी इच्छा होगी सरकार से कमाने की तो। इच्छा की बात मैं कर रहा हूं, उसको ध्यान रखना। बस इतना ही समझिए, इसके अलावा कोई हाथी घोड़ा और मगरमच्छ ये सब नहीं बनता आपके हाथ पर तभी आप सरकारी जॉब पाओगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता। कोई भी फालतू की बातें बोलता है तो भूल जाइए, छोड़ दीजिए, टेंशन मत लीजिए। मुझे नहीं लगता मेरे से ज्यादा किसी ने सरकार, किसी भी व्यक्ति ने मेरे से ज्यादा सरकारी नौकरी वाले की हथेली देखी है। मैं आपको एक प्रत्यक्ष रूप से एग्जाम्पल दे रहा हूं कि आप टेंशन मत लीजिए, इतने योग आपको सरकारी नौकरी दिलवा सकते हैं। चलिए जी, तो अभी इनके प्रश्नों की तरफ चलते हैं।
देखो इनकी हथेली पर क्या है, समझना बात को। बचपन से स्ट्रगल आपने झेला है, ये कुछ लाइंस जो होते हैं ना, सारे स्ट्रगल्स के लाइन है, ठीक है। लेकिन एक इनिशियल सक्सेस आपको जरूर मिला होगा 19-20 में, मतलब प्रॉब्लम्स आती होंगी लेकिन थोड़ा सा परेशान भी करती होगी, लेकिन फिर सॉर्ट आउट भी हो जाती होगी। 20वें साल से भी सक्सेस है, मतलब आप भाग्यशाली रहे बचपन से, लेकिन बचपन की जिंदगी काफ़ी दबाव में बीती है आपकी। बहुत एक्सपेक्ट से ये बातें समझ में आ रही है, काफ़ी दबाव में बीती है, एकदम ईजी नहीं रही है रही है आपकी लाइफ। लेकिन बीच बीच में ऑक्सीजन की प्राप्ति हुई है, मतलब आपका कोई कार्य नहीं रुका होगा, टेंशन्स आए होंगे, प्रेशर्स आई होंगी, लेकिन मूलतः और लास्टली आपका काम जरूर हुआ होगा। ये आपकी आप में हथेली बता रही है। और देखो जो तरक्की में थी ना, वो देखो बीस बाईस वर्षों से कुछ प्रोग्रेस लाइन अच्छी थी और एक स्ट्रांग तरक्की आपके 28, तो मूल तरक्की आपके 28 साल में शुरू हुई होगी, 28 ईयर्स में। इसके, इसके बीच की जिंदगी ठीक ठाक रही होगी, 22वें साल में कुछ इनिशियल सक्सेस आपको मिला होगा, उसके बाद चीज़ें धीरे धीरे ठीक चल रही होंगी, लेकिन 28 साल से आपकी ज़िंदगी आपके मन मुताबिक चली होगी, जो कि आपकी शुक्र बहुत जबरदस्त है, शादी के बाद का भाग्योदय था यहां पर से। उसके बाद देखो स्ट्रांग आपकी तीस वर्षों में तरक्की के योग थे, फिर देखो एक बत्तीस वर्ष में तरक्की के योग थे, उसी में एक चौंतीस वर्ष में भी थे यहां पर से। यहां पर से देखो एक तकरीबन आपके अड़तीसवें वर्ष में तरक्की के योग थे, फिर देखो एक आपके चालीसवें वर्ष में थे। ये कुछ तरक्की के योग है बिना किसी राहु लाइन के लिए, मतलब क्या ही चाहिए आपको अब। एक पैंतालीसवें वर्ष में तरक्की के योग आपके जिंदगी पर थे बहुत अच्छे, एक तकरीबन आपके उनचासवें वर्ष में थे, एक तकरीबन आपके इक्यावनवें वर्ष में। प्रेजेंटली जिस एज से आप गुजर रहे हैं बावन वर्ष की आयु, यहाँ पर तिरपन वर्ष में भी तरक्की के योग हैं, तो बहुत ही अच्छे चांसेस है कि आपकी कुछ तरक्की हो और कुछ स्थान परिवर्तन के योग आ रहे हैं तिरपन में चौवनवें वर्ष से। हो सकता है कुछ स्थान परिवर्तन भी हो, एक प्रॉपर्टी बने भी आपका आने वाले समय में, एक ट्रायंगल भी आपके जीवन रेखा पर। तो पचपन साल तक मैं ये उम्मीद कर रहा हूं कि आपकी कुछ बड़ी अचीवमेंट आपको आएगी, कुछ प्रॉपर्टी वगैरह आपके जिंदगी पर बनेगी या कुछ और संदर्भ में भी कुछ चीजें बदलेंगी, या यात्रा के संदर्भ में कह लो, या कह लो कि मतलब कुछ चेंजेस आएंगे, प्रमोशंस वगैरह होंगे, इस संदर्भ में बोल लो। तो ये चीज़ें मुझे दिख रही है। उसके बाद उसके बाद यात्राएं तो हैं आपकी, बड़ी बड़ी यात्राएं जिंदगी पर है, साथ में सम्मिलित प्रोग्रेस रेखा भी है। इस केस में इंसान की जिंदगी अच्छी बीतती है, मस्त खतरनाक। तिरपन वर्ष के बाद भी जिंदगी बड़ी शानदार है। थोड़ा सा और क्लियर करते हैं। ये देखो एक कुछ प्रोग्रेस लाइन थे आपके तिरपन वर्ष के बाद, तकरीबन पचपन में, अंठावन में, साठ में, में भी थी। उसके बाद जिंदगी भी बड़ी अच्छी थी आपकी, कोई दिक्कत नहीं है। और साठ साल तक ना कुछ यात्राएं भी, ये लाइन्स है ना ये जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं, ये सारे बड़े यात्रा के तरफ परिचय कराते हैं। तो हो सकता है कि प्रमोशंस के साथ साथ जिंदगी पर यात्राएं भी आपकी बने, जो कि आप कर भी रहे होगे, वो चीजें मुझे आपके तले बता रही है, और आगे भी बहुत चांसेस है। तो चलो आपकी जिंदगी मस्त मक्खन है, कोई टेंशन नहीं है। पचपनवें वर्ष के बाद भी तरक्की है, कंटिन्यू हर साल दो साल में प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है, मतलब इंसान जब तक धरती पर रहेंगे ना पैसे कमाते रहेंगे, ये कंफर्म है। और फिलहाल का प्रेडिक्शंस मैं आपके साठ ईयर्स तक दे रहा हूं, साठ ईयर्स तक बहुत ही अच्छी अच्छी आपको अपॉर्चुनिटी आएगी आपकी जिंदगी पर, बहुत आगे बढ़ोगे इस लाइफ में। उसके बाद यात्रा के भी बड़े अच्छे योग है, जिंदगी भी बड़ी स्पष्ट कट रही है, कोई टेंशन नहीं है। उसके बाद के मैं दिखा लो आयु दीर्घायु, हालांकि आयु को लेकर देखिए कोई मगजमारी नहीं होनी चाहिए और आयु कोई किसी का जानता नहीं है, फिर भी मैं एक टिप्पणी करता हूं, कोई टेंशन नहीं है, चिंता मत करो आप।
तो पूरी जिंदगी को कवर कर लिया, यहाँ से साठ वर्ष के बाद भी यात्राएं हैं और ये फिर कंटिन्यू बेसिस पर यात्राएं हैं। ये देखो सत्तरवें वर्ष में भी है, पचहत्तरवें वर्ष में, मतलब कंटिन्यू बेसिस पर है, कोई टेंशन नहीं। उसके बाद भी जिंदगी जीवन रेखा पर ये स्पष्ट है, खतरनाक है, अच्छी ही कट रही है आपकी लाइफ। और जितना जिन भी आप रहोगे धरती पर, ऐसे तो दीर्घायु हो, बस मस्ती से जिंदगी निकल जानी है। तो ये इनके जीवन रेखा के विषय में विस्तार पूर्वक एनालिसिस था। अभी चलते हैं इनके क्वेश्चंस, वही क्वेश्चंस था आगे की जिंदगी कैसे रहेगी, तो बड़ी मस्त रहेगी, कोई टेंशन नहीं है। अभी चलते हैं इनके हथेली के पूर्णता विश्लेषण की तरफ। तो चीजों को स्पष्ट रूप से क्लियर किया जाएगा। वीडियो काफी महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। स्क्वायर स्पाम है, बड़े महत्वाकांक्षी होते हैं, जिद्दी किस्म के होते हैं। जिंदगी पर इन लोगों को कुछ करना, ये लोग करके दिखा भी देते हैं, ये इनकी नर मानसिकता, और ये कर भी लेते हैं। गुलाबी है, धन को अट्रैक्ट तो करती ही करती है। व्यक्ति की जिंदगी पर पैसे की मूल दिक्कतें आती नहीं है। गद्देदार अवस्था मतलब 70% राजयोग का फल मिल रहा है, क्या ही चाहिए अब आपको, मतलब जिंदगी तो बड़े ऐशो आराम में बीतेगी आपकी। फिर देखिए स्ट्रांग आपकी थंब क्या जबरदस्त है, मतलब अधिकारी तो बनने का हर एक गुण आपके अंदर था, हर एक गुण। इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति बहुत शानदार है, डिजायर्स के बहुत ही अच्छे योग, व्यक्ति बहुत डिजायरेबल होते हैं। दो लाइंस आपके एक यवाकृति बना रही है, जब भी आपको सपोर्ट की आवश्यकता पड़े ये आपको जरूर मिल जाएगा, चाहे वो भगवान से ही क्यों ना मिले, सपोर्ट ऐसे इंसान को जरूर मिल जाता है। थंब बहुत अच्छा है, पहले लाइफ को सेट करना है, फिर बहुत कुछ करना है, बेहतरीन थंब है। जिंदगी तो बड़ी खतरनाक बीतनी है और व्यक्तित्व इतना शानदार कि गलत सलत आपको होता नहीं आपसे। ये तो हो गई थंब के विषय में महत्वपूर्ण बातें। समझदारी के लूप में देखो क्या शानदार बन रही है, व्यक्ति बहुत समझदार होते हैं, अपने कार्य को बड़े समझदारी से करते हैं। और खड़ी लाइंस आपके बुध फिंगर की तरफ मुझे दिख रही है। इस केस में क्या होता है, इंसान बहुत ही अच्छे हैं, दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, मिनटों में दोस्ती कर लेंगे ये लोग, इतने अच्छे नेचर के होते हैं, ये समझ लो आप, ये समझ लो आप। अभी देखो बृहस्पति फिंगर, तो देखो यहां पर से मैं एक चीज आपको दिखाना चाहूंगा, ये इनके यहाँ ये वाली कोई मोल नहीं है, इसको लेकर टेंशन मत लेना। बाकी ये यहाँ पर से दबाव है, यहाँ उभार है, बृहस्पति फिंगर छोटी, सन फिंगर बड़ी, व्यक्ति बहुत हिम्मती होते हैं, सैटर्न फिंगर लंबी, बहुत मेहनती भी होते हैं। और सन फिंगर का बड़ा होना आपके हायर अथॉरिटी पोस्ट को भी दर्शाता है। दूसरा बृहस्पति फिंगर टेंड कर रहा है तो व्यक्ति में धार्मिक आस्था अच्छी है। सन के अटैचमेंट हल्की सैटर्न की तरफ है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं बहुत कैलकुलेटिव होता है, बहुत टैलेंटेड होता है, इनके अंदर बहुत से टैलेंट होते हैं चीज़ों को समझने के, करने के, ये बहुत अच्छी अवस्था है आप में। बुध फिंगर छोटी है तो प्रारंभिक समय प्रॉब्लम्स हुई होंगी, लेकिन हल्की टेंड कर रही है तो बिजनेस माइंडेड पर्सन है आप। दिमाग बहुत तेज चलता है आपका, बहुत ज़्यादा तेज, कोई इंसान सोच भी नहीं सकता, आप उस काम सोच के बैठ जाते हो, ये बड़ी खतरनाक अवस्था है आप में। लेकिन इस केस में प्रारंभिक समय में ना कुछ प्रॉब्लम्स आती है, थोड़े नॉर्मल इंट्रोवर्ट के योग है, इसके नॉर्मल इंसान को गुस्सा आएगा तो इंसान कभी किसी का सुनेगा नहीं, ये एक बड़ी प्रॉब्लम रहती है आप में, तो थोड़ा सुना करिए। चलिए जी, ये इनके फिंगर के विषय में था। आपकी खड़ी लाइंस, खड़ी फिंगर, इसका मतलब ये होता है कि इंसान बहुत क्रिएटिव पर्सन होते हैं, क्रिएटिविटी हद से ज़्यादा होती है आप में, इस चीज़ को समझ लिया आपने। अभी चलते हैं आपके प्लैनेट्स की तरफ। बृहस्पति, तो यहाँ से दबाव है, ये क्या दर्शाती है? ये इंसान के प्रारंभिक समय प्रॉब्लम्स को, पारिवारिक समस्याएँ तो आपने बहुत देखी है, देख ही रहे होंगे। ये कहीं ना कहीं पारिवारिक समस्याओं को बहुत ज़्यादा एलोबरेट कर देता है। इंसान की बहुत ज़्यादा पारिवारिक समस्याएँ होती हैं। हालाँकि ये तीस साल तक ज़्यादा प्रभाव डालता है, उसके बाद तो ज़िंदगी स्मूथ ही थी, लेकिन कहीं ना कहीं इसके इंपैक्ट आ जाते हैं। बाकी दानी प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं आप, दान दक्षिणा करने में, मदद करने में हमेशा ही खड़े रहते हैं लोगों के समक्ष। अगर आपसे किसी का मदद हो पाए तो आप बिल्कुल भी ना नहीं कहेंगे, अगर आपके सामर्थ्य में वो चीज़ें होंगी तो। अब कोई आपको बोलेगा चाँद तोड़ के ले आओ तो वो तो नहीं करोगे ना आप। एक बात मैं बता रहा हूँ, अगर आपके सामर्थ्य में होगा किसी का आप मदद करो तो आप बेझिझक करोगे और बहुत ही अच्छे तरीके से करोगे। तो ये एक होगी मदद की भावना आप में। बाकी यहाँ से उबार तीस वर्ष के बाद ज़िंदगी अच्छी ही रहती है। कुछ स्क्वायर्स आपके हथेली पर जरूर मौजूद है, यहाँ पर से आपके ऑथोरिटी पोस्ट को दर्शाती है, ऑलरेडी ऑथोरिटी पोस्ट पर है। और एक ट्रायंगल भी यहाँ पर से ये भी आपके ऑथोरिटी पोस्ट को दर्शाती है। बृहस्पति को नेगेटिविटी के दूर करने में काफी सहायक। बृहस्पति का जो नकारात्मक फल है ना, उसको दूर करने में काफी सहायक होते हैं ये योग। बाकी बृहस्पति अच्छे कार्य क्षेत्र को आप जरूर से बढ़ा पाएंगे। कुछ लाइंस इंडिकेशंस है जो कि तरक्की या बृहस्पति के बहुत ही गलत इफेक्ट को कम करने में बहुत कारगर है। बाकी बृहस्पति बहुत अच्छे इंसान, बहुत समझदार होते हैं। ये कुछ लाइंस आपके बने, इसका क्या मतलब होता है? कुछ पारिवारिक संबंध में ना यश प्राप्ति में ये कमी कराता है। ये सारे परोपकार के लाइंस है। इंसान बहुत परोपकारी होते हैं। यहाँ पर से यश प्राप्ति में कमी, किसी के लिए कुछ कर दो उसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, ये वाली बात है। लेकिन वो आपका काउंट होता है, इसलिए उस बात को लेके ज़्यादा चिंता फिक्र नहीं करना आपको। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती, मेहनत में किसी प्रकार का संदेह नहीं है। डिस्टर्ब एक शुक्र बल है, मुझे हल्का दिख रहा था। इस केस में थोड़ा प्रॉब्लम तो आता है, मूड स्विंग करता है प्रारंभिक समय में, लेकिन समझदारी इतनी अच्छी थी कि इंसान समझ जाते हैं चीज़ों को। बाकी यहाँ से दबाव है तो जैसा मैंने बताया बहुत मेहनती होते हैं आप। फिर स्ट्रांग आपकी फेट लाइन जिंदगी के लास्ट तक क्या ही चाहिए अब आपको। और कुछ विदेशी धरती से धन लाभ का योग है। यहाँ पर से यात्राएं बड़ी होती हैं लाइफ पे और, और जिंदगी भी बड़ी मस्त बीतती है लास्ट तक। सारे योग तो यही मुझे बता रही है। और यहाँ पर से भी देखो एक फेट लाइन सा बना हुआ है, मतलब भाग्य रेखा अच्छी है आपकी, बहुत शानदार है। अभी चलते हैं लाइन ऑफ एजुकेशन की तरफ। ये जितनी लाइंस है ना, ये सारे शुक्र वाले की नॉर्मल डिस्टर्बेंस है। ये भी एक आपकी सूर्य रेखा, ये आपकी फेट लाइन है, ये आपको अच्छा ही फल देगी। ये तो डिस्ट्रैक्शंस थे, थोड़ी माइंड विचलित रहती होंगी प्रारंभिक समय से। लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत अच्छी, इंसान दिमाग के बहुत तंदुरुस्त होते हैं। सूर्य रेखा पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तरीय साथ एक सूर्य रेखा क्यों नहीं जॉब होना है आपका, जरूर होना है। यहाँ से भी एक देखो सूर्य रेखा बढ़ रही है, यहाँ से भी एक बढ़ के जा रही है, मतलब क्या गजब। और देखो यहाँ से एक सूर्य रेखा इधर भी जा रही है, इसका क्या मतलब होता है? व्यक्ति धन लाभ कमाता है, नेम फेम कमाता है, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ कमाता है। इसके लाइंस इसको भी हम डिनोट कर सकते हैं, क्योंकि सूर्य खुद में गवर्नमेंट है। सूर्य आपको मान सम्मान देता है। वहां पर बनने वाली जितनी खड़ी लाइंस होती है वो सारे पॉजिटिव फल को दर्शाती है। एकदम लिख के ले लो मेरे से।
क्योंकि मैंने बहुत से लोगों का हाथ देखा, ये चीज़ स्पष्ट है। और यहाँ पर से देखो एक ट्रायंगल, एक ट्रायंगल सा बना हुआ है, यहाँ पर से भी कल का स्क्वायर सा लग रहा है। तो मतलब प्रॉपर्टी का योग पचासवें साल के बाद भी है आपके। ये देखो छत्तीस साल के बाद तो एग्जैक्टली था, आपके बयालीस साल के बाद भी था, मतलब प्रॉपर्टी इन्होंने बनाया होगा और आगे भी बनाएंगे, दो से ज्यादा ही बनाएंगे, ये कंफर्म है, ये कंफर्म है। दो तो बना लिया आपने, आगे भी जरूर बनाओगे आप। तो ये तो हो गई इनकी सूर्य रेखा के बारे में बहुत सी बातें, बहुत एक्यूरेट है आप, इसमें कोई डाउट नहीं है। सन मरकरी क्या जबरदस्त, मरकरी पर लाइंस तो मतलब ये तो मतलब कहर मचा रही है। थोड़ी इम्यूनिटी कमजोर होती है इसमें, थोड़े इंसान घबरा जल्दी जाते हैं, इसके लिए मैं आपको रेमेडीज दूंगा। बाकी स्ट्रांग लाइंस है, मतलब इंसान तेज तो मतलब गजब के तेज है आप, दिमाग तो गजब का चलता है आपका, और आगे चल के बिजनेस करना भी आपके लिए घटा का सौदा नहीं रहेगा, आप बहुत कमाओगे। जबरदस्त मरकरी लाइन, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं आप। जबरदस्त मंगल, क्या खतरनाक, दोनों ही मंगल। एनर्जी क्यों नहीं रहेगी आप में, जबरदस्त एनर्जी रहेगी, जल्दी किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होती, इंसान चलते फिरते रहते जिंदगी भर, ये समझ लो आप। कभी कुछ प्रॉब्लम हो भी जाए तो बहुत जल्दी रिकवर कर जाते हैं, हिम्मत तो लेके आए आप, मतलब यही समझ लो कि आप आज तक जी रहे हो तो अपने हिम्मत के दम पर, आगे भी जियोगे तो अपने हिम्मत के दम पर, दीर्घायु, प्रॉपर्टी से धन लाभ, बिजनेस से धन लाभ, जमीन के रिगार्डिंग, तो ये सारा कार्य आप कर सकते हैं। स्ट्रांग चंद्रमा, और क्या यात्रा तो आपकी है जिंदगी पर, इस केस में यात्राएं रहती है। चंद्रमा अच्छा तो पैसे की फ्लो गजब की बनी रहती है, लोगों से अच्छे संबंध आपके रहते हैं, लोगों से जुड़े हुए कार्य में आपको बेनिफिट भी मिलता है। जबरदस्त चंद्रमा, मजा आ गया। फिर देखिए यहां पर से कुछ यात्रा के लाइंस थे ये जो मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले। केतु पर्वत पर एक नॉर्मल फिश नुमा यहां से दिख रहा है हमें, तो आकस्मिक धन लाभ को यह दर्शाती है इस केस में। तो यहां से तो आकस्मिक धन लाभ दिखा। फेट लाइन शुरू से मोटी थी, फेट लाइन आपकी चौबीसवें के बाद सक्रिय, अट्ठाईसवें के बाद तो गदर मचा दी, और छत्तीसवें के बाद तो क्या ही बोलूं मैं, शब्द नहीं मेरे पास, जबरदस्त। यहां से भी देखो स्ट्रांग फेट लाइन के ब्रांचेस, ये सूर्य रेखा के ब्रांचेस हैं। और मल्टीपल प्रॉपर्टी तो मैंने दिखाई दिया आपको। थोड़ी इरिटेशंस की लाइन है, जल्दी इंसान पैनिक हो जाते हैं, जल्दी गुस्सा कर लेते हैं, तो जल्दी गुस्सा मत करिए, थोड़ा नियंत्रण करिए, आपके लिए तकलीफदेह साबित हो सकता है। भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक है तो कोई टेंशन नहीं है, जबरदस्त फेट लाइन आपकी। फिर देखिए यहां पर से और चीजों को मैं दिखा दूं आपको, एक मिनट। स्ट्रांग मरकरी लाइन, ये लाइन को देख के ना मेरा दिल खुश हो गया। ये भी देखो क्या जबरदस्त है, एकदम मनी ट्रायंगल, और यहां पर से देखो ग्रेटर ट्रायंगल, क्या गजब, क्या गजब। व्यक्ति पैसे ना कमाए ऐसा हो ही नहीं सकता, कोई फिजूल खर्ची नहीं करते, सीधा अपने कमाने पर ध्यान देते हैं और अपने काम पर ध्यान देते हैं, इतनी ज्यादा इनकी एक्यूरेसी है। और आगे अगर आप व्यापार करोगे जमीन से जुड़ा हुआ ना, सोने के समान पैसे कमाओगे आप, सोने के समान। पॉलिटिक्स के भी बहुत ही शानदार ही होगा, पॉलिटिक्स में भी आप जा सकते हैं। और दूसरे अगर मैं एक्सपेक्ट पे, दूसरे एक्सपेक्ट पे बात करूं तो कोई पानी से जुड़ा हुआ कार्य में भी आप तरक्की कर सकते हैं, खाने से जुड़े हुए कार्य में भी। ये कंप्लीटली आपके लिए मैं बता रही है। यहां पर से देखो बुद्ध रेखा है तो चंद्रमा से जुड़ा हुआ, लोगों से जुड़े हुए कार्य में भी आपको तरक्की मिल सकती है। कुछ टेंशन के लाइन ये वाले हैं ना, ये क्या करते हैं ना, इंसान का हाजमा ठीक नहीं रखते, डाइजेस्टिंग सिस्टम में बड़ी समस्या इंडिकेट करती है ये। तो कहीं ना कहीं अपने पाचन शक्ति पर ध्यान देने की आवश्यकता है, कोशिश करना है खाना पीना नियमित रूप से खाएं आप।
जीवन रेखा के विषय में बता ही दिया गया, मंगल रेखा अच्छी आयु दीर्घायु ही है, और आयु को लेकर ज्यादा सोचना भी नहीं चाहिए, बस अच्छे कर्म करने चाहिए लोगों को। और जबरदस्त शुक्र, मतलब पत्नी तो आपके लिए बहुत भाग्यशाली, ऐसे लोगों के लिए इनकी वाइफ जो होती है ना भगवान के समान, लक्ष्मी के समान होती है, समझ लो आप। जबरदस्त शुक्र, आपको उनका इज्जत हमेशा ही करना चाहिए क्योंकि वही आपकी पूंजी है। दूसरी देखो तो स्ट्रांग लाइंस लग्जरी के, प्रॉपर लग्जरी का शुक्र, नॉर्मल स्ट्रेस के लाइन थे, बहुत ज्यादा नहीं थे। मनी मैनेजमेंट के बहुत ही अच्छे लाइन से तो व्यक्ति पैसे तो जरूर कमा लेते हैं। और क्या ही बोलो, शुक्र तो इतना बढ़िया पर्सनैलिटी, इनको देख लो आप पचासवें साल की आयु में बोलोगे नहीं कि ये पचास साल के हैं, इतनी बढ़िया पर्सनैलिटी होती है। जबरदस्त मंगल, एनर्जी तो हद से ज्यादा। थोड़ी सी पेट संबंधी मामले में थोड़ा केयर करना, नहीं तो प्रॉब्लम्स बढ़ेगी, तकलीफ आपको ही होगी। आप केयर करना, मैंने आपको हिदायत दे दिया, बाकी रेमेडीज मैं दूंगा वो भी कर लेना। जबरदस्त मंगल और शुक्र मतलब बेहतरीन है, बेहतरीन है इंसान, मतलब लेके आए राजा वाला जिंदगी जीना, ये समझ लो आप। तो ये तो हो गई मंगल, इसके बारे में बात है। माइंड रेखा बड़ी शानदार, नॉर्मल नॉर्मल दबाव थे पार्टिकुलरली कुछ एजेस में, बचपन से ज़्यादा दबाव आपने झेला, अट्ठाईस के बाद नॉर्मल रही है, फिर कुछ कुछ पैंतीस में, अड़तीस में, चालीस में, पैंतालीस में, बावन में नॉर्मल दबाव है। इसको आप बहुत ही आसानी से ओवरकम कर सकते हैं, जैसा मैंने पहले समझाया था। स्ट्रांग हार्ट लाइन इमोशनल है, थोड़ा सा देखो क्या है ना, आप भगवान नहीं हो, आप सबके लिए नहीं कर सकते, जितना सामर्थ्य उतना ही करो, टेंशन लेने से कुछ नहीं होता लाइफ में, जितना सामर्थ्य उसको दिल से करिए आप, जबरदस्ती करके अपनी जिंदगी पर चिंता करके अपनी जिंदगी पर टेंशन लेकर कोई बेनिफिट नहीं होता। जितना कर पाओ करो, ईश्वर आपके साथ रहेंगे। भगवान पहले बोलते पहले अपने घर को देखो तब किसी को देखो, खुद स्वस्थ रहोगे तब तो दूसरे का मदद कर पाओगे, सीधा सा एक वर्ड है। स्ट्रांग आपकी लाइंस, क्या होता है ना, कुछ कुछ कभी कभी इंसान सोचते हैं मैं उसके लिए क्या कर दूं, मैं कितना बढ़ के कर दूं। देखिए ठीक है, ये भावना बहुत अच्छी है आपकी, लेकिन आपको साथ ही साथ अपना भी कंडीशन देखना है ना। आप अपने स्वस्थ रहोगे तभी दूसरे के लिए कुछ कर पाओगे, ऐसे मन में टेंशन पाल के कोई फायदा नहीं है। अपने खुश रहोगे तभी तो लोगों को मदद कर पाओगे। मान लो मैं गुरु हूं, मैं एक टीचर होता है इंस्टीट्यूट का, मैं यही सोचूंगा ना मैं अपने स्टूडेंट को क्या दे दूं, कितना दे दूं जो वो टॉप कर जाए, लेकिन वो पढ़ेंगे नहीं, वो डिजर्व करते हैं कि नहीं, ये भी तो मैटर करता है। तो बस अपना पहले देखना, इतना भी पैनिक नहीं होना देने के चक्कर में कि आप कुछ, आप अपना भी स्वास्थ्य खराब कर लो। मैं जैसे वीडियोस बनाता हूं, मैं तो एक्स्ट्रा एफर्ट करता हूं, बहुत जान लगा देता हूं, जिसको समझना होता वो फायदा लेते हैं, जिसको नहीं समझना होता वो तो ऐसे ही जिंदगी बिता रहे, उसके लिए मैं क्या कर सकता हूं। तो स्ट्रांग आपकी लाइंस, विष्णु योग का फॉर्मेशन इस केस में क्या होता है ना कि व्यक्ति रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, तो ये मस्त है, ये खतरनाक है। माइंड रेखा हार्ट लाइन में बेहतरीन बैलेंसिंग डिस्टेंस, तो व्यक्ति दिल दिमाग के बहुत शानदार, बहुत तंदुरुस्त और स्ट्रांग कुछ ट्रायंगल्स बने हुए इस केस में, इसकी पॉजिटिविटी को इंक्रीज करती है। तो मस्त है, दिमाग है, बस आपको सोच लेना है जो मैंने आपको समझाया है, यही समझ लो आप, इसको सोच लेना आपने, जिंदगी के कष्ट आपके यहीं इसी वीडियो से खत्म हो जाएंगे, लिख के देता हूं मैं। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप प्रश्न में हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।